ठंडी के मौसम में ये कीड़े लगते हैं और ठंडी के मौसम में आप दोपहर में इसका छिड़काव करिएगा। फूल वाले जितने भी पौधे हैं सभी पौधे में इसको आप दे सकते हैं। ये दोस्तों आप देख रहे हैं गुड़हल का पौधा है और गुड़हल के पौधे में सर्दियों के मौसम में दोस्तों जो कलियां होती हैं, कलियों में बहुत तेज़ी से इसमें काले काले कीड़े आते हैं। और इसमें मिलीबग तो जानते हैं इसका पसंदीदा डिजीज़ है, मिलीबग तो आता ही है, लेकिन मिलीबग के साथ साथ इस समय आप सर्दियों में देख सकते हैं जितने भी इसके बर्ड्स दिख रहे हैं सारे बर्ड्स में ये देखिए काले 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 और वाइट दो रंग के आपको इसमें कीड़े देखने को मिल जाते होंगे। और वो जो वाइट वाले हैं वो मिलीबग नहीं है, ये आपको ध्यान रहे। और इसके साथ साथ इसमें चींटियों का भी अटैक रहता है, जिसे आपको कुछ और हम दिखा दें। आप इसमें भी देख सकते हैं, देखिए जितने हैं ये सारे जो कीड़े हैं ये बर्ड्स में हैं, इस तरीके से ये पूरा जो कीड़े है इसको अटैक कर लिए हैं। अब दोस्तों इसमें होगा क्या कि ये जो बर्ड्स है, बर्ड्स ये बर्ड्स ही रह जाएगा, ये फ्लावर इसमें नहीं बन पाएगा, इसमें बहुत ही समस्या आ जाएगी। आप देख सकते हैं इसमें देखिए, इसमें देखिए प्रचुर मात्रा में इसमें भी है। तो इसको दोस्तों कैसे करना निजात इसके बारे में हम आपको बताएंगे। और इसके साथ साथ में जो इसमें वाइट वाले हैं, वाइट वाले आपको दिखा दें, देखिए कुछ इसमें मिलीबग का भी अटैक है, देख सकते हैं यहाँ पे देखिए इसमें इसमें मिलीबग भी है। तो इन दोनों का दोस्तों कैसे इसमें छुटकारा पाते हैं वो भी घरेलू चीज़ों से, तो मैं आपको बता दूं कि अगर ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करिएगा। देख रहे हैं फेसबुक पेज पे तो फेसबुक पेज को भी आप फॉलो दोस्तों जरूर कर दीजिए। चलिए आपको बताते हैं कि जो ये आप जो काले कीड़े हैं इसको कैसे हम ख़त्म करते हैं। दोस्तों एक घरेलू नुस्खा है। सबसे पहले इसमें आपको करना क्या है, आप ले लीजिए एक लीटर पानी और एक लीटर पानी में आप ये देख रहे हैं मेरे हाथ में ये लहसुन, मिर्च और उसके बाद अदरक का ये bioenzyme है। इसमें हमने हींग भी डाल रखा है इस bioenzyme में। और हींग की वजह से दोस्तों आप जानते हैं कि हींग हमारे पौधे पे बहुत अच्छा काम करता है। और इस जो ये bioenzyme है बहुत ही बेहतरीन इंसेक्टिसाइड के ऊपर काम करता है। जो काला कीड़ा है, काले कीड़े के साथ जो सफ़ेद कीड़ा है, दोनों पे बहुत ही अच्छा काम करता है। उसके साथ साथ दोस्तों ये जो मिलीबग है, मिलीबग के ऊपर भी बहुत बढ़िया काम करता है। अब इसको कितना यूज करना है, अगर आपको बनाना है तो आई बटन पे लिंक है, जाके आप देख सकते हैं और देख के इसको बना सकते हैं। एक लीटर पानी में दोस्तों इसको यूज करते हैं मात्र दो से तीन एम एल। उसके बाद इसको थोड़ा सा और इसको हम स्ट्रांग बना दें। स्ट्रांग बनाने के लिए neem oil, अगर आपके पास घरेलू neem oil है तो उसको यूज कर सकते हैं, नहीं तो मार्केट का neem oil है तो उसको आप ले लीजिए। कितना लेना है इसको, अभी neem oil को लेना है पाँच एम एल। और इसके बाद इसमें तीसरा चीज़ हम इसमें क्या ऐड कर रहे हैं, इसमें स्टिकर हम ऐड कर रहे हैं। आपके पास स्टिकर नहीं होगा तो लिक्विड सॉप या डिश वॉश यूज कर सकते हैं इसके बदले में, लेकिन स्टिकर दोस्तों उससे भी बहुत बेस्ट ये काम करता है। एक लीटर पानी में इसको एक एम एल मात्र इसको यूज करना होता है। अब इसको स्प्रे पंप में हम भर लेते हैं और भरने के बाद इसको हम छिड़काव इसमें कर देते हैं।
अब आपको ध्यान एक देना है कि जब इसका छिड़काव हम करते हैं तो छिड़काव के समय थोड़ी सी आपको ध्यान देना है कि ठंडी के मौसम में ये कीड़े लगते हैं और ठंडी के मौसम में आप दोपहर में इसका छिड़काव करिएगा, बहुत अच्छे तरीके से करिए ताकि पूरा ये लगे कि पानी ये नीचे चला गया पत्तों से, इसको पूरा नहला दीजिएगा। और एक बात आपको ध्यान और देना है कि ये छिड़काव करने के बाद आपको पाँच दिन बाद फिर दोबारा इस पर लगातार आपको ये रिपीट करना है। रिपीट दोस्तों इसलिए कि इसमें होता क्या है, कभी-कभी इसमें आप ये देख रहे हैं इस तरीके जब फैलाएंगे बर्ड्स को तो ये इसके अंदर ये काले कीड़े ये चले गए हैं। तो ये आपको ध्यान रहे कि अगर इसमें दो बार आप तीन बार यूज करेंगे तो ये बिल्कुल ये ख़त्म हो जाएंगे। एक बार से कभी-कभी ये होता है क्या कि ये ख़त्म नहीं होते हैं, कुछ रह जाते हैं, तो उसी को उसी वजह से आप दोबारा यूज कर दीजिए। दोबारा भी दोस्तों आप मात्र पाँच दिन के बाद इस पर छिड़काव कर दीजिए, आपको इसका रिस्पांस बहुत अच्छा मिल जाएगा। उसके साथ साथ में हम दोस्तों आपको बताते हैं कि इसमें आपको फर्टिलाइज़र भी कौन सा इसमें यूज करना है। जैसे आप देख सकते हैं कि हमने इसमें क्या किया कि इसकी पूरी मिट्टी अच्छे तरीके से हमने गुड़ाई कर दी है और गुड़ाई करने के बाद इसको मैंने दो से तीन दिन छोड़ दिया था। देखिए पूरी एकदम सूख गई है। इसको भी आप देख सकते हैं, इसकी मिट्टी को भी देखिए पूरी जो मिट्टी है एकदम ये ड्राई हो चुकी है इस तरीके से। इस तरीके से आपको भी दोस्तों करना क्या है कि आपके पास जितने गमले हैं सभी गमलों की मिट्टी की गुड़ाई करने के बाद आप छोड़ दीजिए, क्योंकि इसमें गर्मियों का मौसम धीरे धीरे आना ये शुरू हो गया है, तो धूप भी आपकी मिट्टी को लगी लगना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसके वजह से भी कभी-कभी हमारे पौधे की जो ग्रोथ होती है बिल्कुल रुक जाती है। गुड़ाई करके दो दिन छोड़ दीजिए, उसके बाद आप इसमें दीजिए फर्टिलाइज़र। अब फर्टिलाइज़र देने की बात आती है तो जैसा पौधा है उस हिसाब से आप उसको फर्टिलाइज़र दे सकते हैं। तो देखिए ये जो फ्लावर कंडीशन पे हैं और इसमें कलियां आप देख सकते हैं, इसमें बर्ड्स देखिए, बर्ड्स इसमें बहुत ढेर सारे इस पौधे में आए हुए हैं। उसके बाद हम आपको दिखाते हैं कि जो इसमें आपको खाद देना है, कौन सा खाद देना है। इसके पौधे के लिए सबसे उपयोगी जो खाद होता है, आप आपको हम दिखा सकते हैं, देख सकते हैं, ये मैंने बना रखा है। ये जो है फर्टिलाइज़र है, ये गुड़हल के पौधे में दे सकते हैं, फूल वाले जितने भी पौधे हैं सभी पौधे में इसको आप दे सकते हैं। ये वेस्ट डिकम्पोजर के साथ मैंने बना रखा है, सरसों की खली भी है, इसमें चूना भी है, इसमें गुड़ भी है और इसमें नीम की खली भी है। तो दोस्तों इसको वेस्ट डिकम्पोजर के साथ कैसे बनाते हैं इसका भी मैंने आई बटन पर लिंक दिया है, जाके देख सकते हैं। अब इसको हम इसमें यूज कर देते हैं। अब दोस्तों इसको यूज करेंगे तो दो से तीन दिन बाद देखेंगे बहुत ही अच्छे तरीके से आपका पौधा चलना शुरू होगा, क्योंकि मैंने गुड़ाई कर दिया है और अच्छे तरीके से ये धूप भी लग चुकी है मिट्टी को। और इसके बाद जब ये जैसे खाद देंगे आप तो पौधा बहुत तेज़ी से ग्रोथ भी करेगा। तो इस तरीके से हम सभी पौधे में यूज कर देते हैं।
उसके बाद दोस्तों मैं बता दूँ आपको कि गुड़हल का पौधा अगर आप लगा रखे हैं तो आपको एक विशेष ध्यान देना ज़रूरी है कि इसको धूप बहुत ज़रूरी है। दोस्तों होता क्या है, कुछ लोग इसको बालकनी में लगा देते हैं और इसे धूप अच्छे तरीके से नहीं मिल पाता है। गुड़हल के पौधे को कम से कम प्रॉपर छः से आठ घंटे की धूप बहुत ज़रूरी है। उसके बाद कुछ और टिप्स हम आपको बताते हैं कि होता क्या है कि गमलों, गमला दोस्तों एक जगह आप छोड़ देते हैं, उसको जगह जगह उसको चेंज करते रहिए। अगर चेंज करते रहेंगे तो भी बहुत बढ़िया रहेगा कि जब इन्वायरमेंट उसका चेंज होता है तो इन्वायरमेंट चेंज होने के कारण भी जो उसका पौधा होता है, पौधा उसमें भरपूर मात्रा में कलियाँ उसमें आती हैं और जब कलियाँ आती हैं तो फूल भी आते हैं। एक आपकी शिकायत रहती है कि कलियाँ इसमें आती है लेकिन कलियाँ आने के बाद इसमें फ्लावर नहीं आते हैं। दोस्तों फ्लावर ना आने के कारण सर्दियों के मौसम में जो मैंने बताया आपको कीड़ा कीड़े की वजह से नहीं आते। अगर कीड़ा नहीं लगा है तो आप इस फर्टिलाइज़र को दीजिए, बहुत तेज़ी से देखेंगे आपके पौधे में फ्लावर भी आएंगे। दोस्तों उसके साथ में बता दूँ आपको कि इसका कटिंग भी आप लगा सकते हैं। जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, इन महीनों में इसके कटिंग बहुत अच्छे तरीके से लगा सकते हैं, चाहे हाइब्रिड का हो या देसी का हो, दोनों में से किसी भी वैरायटी का भी कटिंग आप लगा लीजिए, बहुत ही अच्छे तरीके से कटिंग भी ग्रो हो सकता है। और कुछ इसकी इस प्रूनिंग में दोस्तों आपको ज़रूरी है, जैसे मैं दिखा दूं कि अब इस तरीके का पौधा है तो ठीक है, नहीं तो होता क्या दोस्तों कि अगर इस प्रूनिंग करने लायक है, जैसे आप देख सकते हैं इस जो ये पौधा है, इस पौधे की देखिए इस तरीके से जो ये शाखाएँ निकली है इसको आप कट कर दीजिए। इस तरीके से जितने भी आपके पौधे में हैं तो इसको कट कर देंगे तो दोस्तों कट करने से होता क्या है कि जो एनर्जी इसमें लगेगा वो एनर्जी इसको कट कर देंगे तो आपकी इस पौधे में आना ये शुरू होगा। और उसके बाद देखिए देसी जो गुड़हल है, देखिए ये जो अपने पास है ये जो गुड़हल है देसी गुड़हल है। अब इसमें क्या है कि एक चीज़ आप देख सकते हैं कि पूरा यहाँ से लगा, ये देखिए पत्ते निकल रहा है। दोस्तों ये जो पत्ते निकल रहा है इसको सभी पत्ते को आप यहाँ से रिमूव कर देना है। अगर आप यहाँ से रिमूव नहीं करेंगे तो इसकी एनर्जी यहाँ लगने की बजाय पूरी एनर्जी इसकी यहीं पे ख़त्म हो जाएगी। ये आपको ध्यान देना है। अगर इसको रिमूव कर देंगे तो बहुत अच्छे तरीके से इसमें भी फ्लावर आना ये शुरू हो जाएगा। दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी आप जरूर कर देंगे। मिलते हैं आपसे न्यू वीडियो न्यू टॉपिक के साथ। धन्यवाद।